गाइस हमने डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स के कोर्स में काफ़ी चीज़ें देखी। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ और ऑपरेशंस हैं वो देखेंगे Linked List की सहायता से। सबसे पहले ये playlist सबको एक्सेस कर लेना है, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव करो। Linked List की सहायता से स्टैक की बात करी थी मैंने, ठीक है, पिछले वीडियो में। अभी क्या करूँगा मैं यहाँ पर आप लोगों को कुछ और ऑपरेशंस जो कि रह गए थे वो बताऊँगा। ये जो नंबर्स यहाँ पर मैंने डाले हुए हैं ये किस तरह से हैं, जो अट्ठाईसवां नंबर है वो सबसे नीचे है। यहाँ पर देखो आप लोग अट्ठाईस में ऐसे लिख सकता हूँ और उसी के साथ साथ मैं जो अठारह है वो ऐसे लिख सकता हूँ यहाँ पर, और पंद्रह यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ, और इस तरह से ये जो है हमारे स्टैक के अंदर हैं, ठीक है। तो जो टॉप मोस्ट एलिमेंट है वो ये वाला है, इसलिए हम इसको बोलते हैं टॉप। ये हमने पहले बात करी थी, ठीक है, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है। आपने playlist एक्सेस नहीं करी, ऑर्डर में वीडियोस नहीं देखे हैं तो अलग बात है, but you need to access this playlist अगर आप लोग बीच में से आ रहे हो तो। सो हम लोग क्या करेंगे, अभी यहाँ पर आएंगे वापस से और स्टैक की कुछ और ऑपरेशंस की बात करेंगे। तो पिछले वीडियो में हमने क्या क्या ऑपरेशंस देखे थे मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ। हमने देखा था इज़ एम्प्टी, हमने देखा था इज़ फुल, हमने पुश देखा था, पॉप देखा था। ये रहा कोड हमारा जिसकी सहायता से हमने ये सारे ऑपरेशंस लिखे थे। तो ये सारे के सारे वो ऑपरेशंस हैं। मैंने peek के बारे में आपको नहीं बताया, तो चलो आ जाओ peek ऑपरेशन की बात करते हैं, ठीक है। तो peek ऑपरेशन किस तरह से हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे ये देखते हैं। तो मैं यहाँ पर एक और अदर ऑपरेशंस में जो पहला ऑपरेशन है, कुछ ऑपरेशन तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिए थे, वो है peek, ठीक है। peek ऑपरेशन क्या होता है, देखो भाई ऐसा है, peek ऑपरेशन जब आप आ, करते हो एक स्टैक में तो आप बेसिकली ये कह रहे हो कि अगर मुझे वन बोला जाए तो मुझे ये वाला एलिमेंट मिले, टू बोला जाए तो ये वाला एलिमेंट मिले, थ्री बोला जाए तो ये वाला एलिमेंट मिले। यानी कि peek लेता है एक इंट पोजीशन, ठीक है, एक इंट पोजीशन लेता है। और उसी के साथ साथ हमने क्योंकि टॉप को ग्लोबल वेरिएबल बना दिया है तो हम ना भी करें पास तो भी चलेगा, बट अगेन अगर आप लोग उसको पास करना चाहते हैं या आपके प्रोग्राम डिज़ाइन पर डिपेंड करेगा, अगर आप सी प्लस प्लस की क्लास लिखते हैं तो थोड़ा ईजी हो जाएगा आप लोगों के लिए। टोटली डिपेंड्स, मैं आप लोगों को एक वर्जन कोड करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर peek में क्या होता है कि अगर किसी ने बोला कि यार मुझे पोजीशन वन का एलिमेंट दे दो तो आपको सात रिटर्न करना है, पोजीशन टू का एलिमेंट दे दो पंद्रह रिटर्न करना है, पोजीशन थ्री का एलिमेंट में अट्ठारह रिटर्न करना है, फोर में अट्ठाईस, और बाकी अदर पोजीशंस जो है वो इनवैलिड इंडेक्स यहाँ पर हमारी कहलाएंगी, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर सबसे पहले एक पॉइंटर लूँगा। अगर आपने Linked List के मेरे वीडियोस देखें तो आपको पता होगा कि इस तरह का ट्रैवर्सल जब भी हम Linked List में करते हैं, बेसिकली हम ट्रैवर्सल ही कर रहे हैं Linked List में, हम जब इस तरह का ट्रैवर्सल करते हैं Linked List के अंदर तब क्या होता है, हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, लेकिन हम अपने असली टॉप पॉइंटर को कुछ नहीं करेंगे, हम बढ़ाएंगे एक टेम्पररी पॉइंटर को, जो मैं अभी यहाँ पर बनाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड स्टार और पीटीआर, ठीक है, और ये पीटीआर को ही मैं आगे बढ़ाऊंगा और इसको इनिशियली मैं बराबर टॉप के कर दूंगा। टॉप कुछ नहीं है, बस वही है जिसको मैं पहले हेड बोल रहा था, अभी टॉप बोल रहा हूँ स्टैक के केस में, ठीक है।
क्योंकि यहाँ पर जो स्टैक का टॉप मोस्ट एलिमेंट है वो हमारा सात है, तो मैं इसको टॉप बोल रहा हूँ, हेड नहीं बोल रहा हूँ कि एक स्टैक है, ठीक है। इस स्टैक को घुमा दूँ मैं तो ऐसे हो जाएगी, ठीक है। तो बस इसको लिटा के रखा हुआ है इस डायरेक्शन में, ऐसे करके लिटा के ये रखा हुआ है स्टैक को। आप समझ गए हो आई होप। मैंने पिछले वीडियो में काफ़ी एम्फसाइज कर दिया था। अब मैं क्या करूँगा, देखो आप लोग, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से एक फॉर लूप चलाऊँगा, मैं एक फॉर लूप चलाऊँगा और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि for I is equal to zero, ध्यान से आप लोग देखना, for I is equal to zero, और जो कंडीशन में डालूंगा वो आप लोग देखना, और फिर मैं उस कंडीशन को एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले तो I is less than position minus one, और पोजीशन माइनस वन मैंने क्यों किया, हमने Linked List में वैसे देखा था, बट अगेन एक बार और बताऊंगा, ठीक है। पोजीशन माइनस वन, और ये इन पॉस हमने यहाँ पे लिखा है, पॉस माइनस वन मैंने लिखा है यहाँ पर, I is less than position minus one and and उसी के साथ साथ एक और कंडीशन लगा रहा हूँ, ध्यान से देखना, P T R is not equal to null. आपको ये क्या है, ये क्यों लगा दी, अभी बताता हूँ। P T R is not equal to null और आई प्लस प्लस, और इस लूप के अंदर हम लोग क्या करेंगे, अपने पॉइंटर को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने जो कंडीशन लिखी है, और एक मुझे फॉर लूप को भी इस तरह से ब्रैकेट्स जो है मैंने मैच नहीं करे सही से, हाँ ठीक है, अभी कर दिए, अभी बिल्कुल सही है सब कुछ। मैं सिंपली कहूँगा पी टी आर को बढ़ा दो आगे, P T R is equal to P T R का नेक्स्ट, ठीक है, इस तरह से मैं कर दूंगा। अब मैं कहूँगा यहाँ पर, अब देखते जाओ आप लोग मैं क्या करूँगा। मैं कहूँगा कि अगर, अब देखो होगा क्या, या किया क्या मैंने, ये देखो। अच्छा, अगर मुझे यहाँ पर मेरा जो पी टी आर है वो मेरा यहाँ पर आएगा ऑब्वियसली, ठीक है। ध्यान से सुनना बात को, आप लोग कभी-कभी ध्यान से नहीं सुनते हो, फिर कहते हो समझ में नहीं आया, ठीक है। ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। ये पी टी आर है मेरा, ठीक है। अब अगर मैं पोजीशन वन का एलिमेंट यहाँ पर रिपोर्ट करना चाहता हूँ, रिटर्न करना चाहता हूँ इस पीक की सहायता से, तो मुझे पी टी आर को कितनी बार मूव करना है, एक बार भी नहीं, एक बार भी नहीं। तो फॉर पोजीशन वन अगर मैं यहाँ पर टेबल बनाऊँ, मैं एक टेबल बनाता हूँ यहाँ पर, अगर मैं टेबल बनाऊँ यहाँ पर कुछ इस तरह से, तो मैं कहूँगा पोजीशन यहाँ पर फॉर पोजीशन वन मुझे कितनी बार मूव करना है, नंबर ऑफ मूव्स या फिर एंड टाइम्स मूवमेंट लिख देता हूँ, कुछ भी लिख दो यार, ठीक है, कि कितनी बार मुझे पॉइंटर को आगे बढ़ाना है, तो वो है ज़ीरो। उसी के साथ साथ अगर मुझे पोजीशन टू का अगर रिटर्न करना है एलिमेंट, तो मैं एक बार आगे बढ़ाऊंगा, पोजीशन टू का मुझे रिटर्न हो जाएगा तो वन। ऐसे ही थ्री जब यहाँ पर होगा तो टू हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर इसलिए P O S minus one तक इसको हम चला रहे हैं इस लूप को, ताकि हम चाहते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि P O S minus one times ये लूप चले और P O S minus one times हमारा पॉइंटर आगे बढ़े, पी टी आर पॉइंटर जो है, ठीक है। तो ये चीज़ तो हमारी क्लियर है। अब देखो आप लोग यहाँ पर मैंने दूसरी कंडीशन एक डाली है, मैंने कहा मुझे उसी के साथ साथ पी टी आर किसी भी सूरत से नल नहीं होना चाहिए मेरा। अब मान लो किसी ने गलती से इस वाली Linked List में फिफ्थ एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए रिक्वेस्ट कर लिया, तो फोर्थ तो यहाँ पर है, फिफ्थ एलिमेंट इसमें नहीं है, नहीं है, नल नहीं है, आपको कि नल है ना, नहीं है, ठीक है। तो अगर किसी ने इसको मूव किया, अब देखो आपको पोजीशन फाइव का चाहिए तो आप चार बार मूव करोगे, एक दो तीन, चार। जैसे आप चार बार मूव करोगे तो आपका पीटीआर नल हो जाएगा, ठीक है, और ये लूप बंद हो जाएगा। तो मैंने उसी चीज़ को डिटेक्ट किया यहाँ पर, उसी चीज़ को डिटेक्ट किया यहाँ पर, P T R not equal to null होना चाहिए, क्योंकि अगर पी टी आर नल हो गया तो मैं नहीं चाहता कि पॉइंटर को और आगे बढ़ाऊँ मैं, क्योंकि कोई पॉइंट नहीं है पॉइंटर को आगे बढ़ाने का। अब मैं यहाँ पर चेक कर लूँगा कि ये पोजीशन एक्चुअल में एग्जिस्ट भी करती है इस Linked List में, या फिर ये कुछ पोजीशन फाइव की तरह है या फिर पोजीशन फिफ्टी की तरह है कि मेरा पॉइंटर को ये नल करा बैठी। समझ रहे हो मेरी बात को? देखो या तो आपकी ये पोजीशन एग्जिस्ट करेगी इस Linked List में, जैसे कि तीन एग्जिस्ट कर रही है, दो एग्जिस्ट कर रही है, पाँच नहीं कर रही है इसमें एग्जिस्ट। तो आप अब ये चेक करोगे कि कहीं ये पॉइंटर नल तो नहीं हो बैठा था इस लूप के अंदर, क्योंकि अगर ये पॉइंटर नल हो बैठा था लूप के अंदर, इसका मतलब वो पोजीशन आपकी एग्जिस्ट नहीं करती है इसके अंदर। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूंगा इफ, मैं यहाँ पर लिखूंगा if P T R is not equal to null, अगर पीटीआर आपका नल नहीं है तभी रिटर्न करो। क्या रिटर्न करोगे आप? पीटीआर का डेटा। क्योंकि अगर पीटीआर नल नहीं है तो मैं श्योर हूं कि ये जो पीटीआर है मेरा, ये किसी ना किसी नोड पर पहुंच चुका होगा, जैसे कि इस वाले नोड पर या फिर इस वाले नोड पर या इस वाले नोड पर, जो भी पोजीशन दी गई है उस नोड तक पहुंच चुका होगा। वरना क्या करो, वरना रिटर्न कर दो माइनस वन। और माइनस वन किस चीज़ का संकेत है? एल्स, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा return minus one. Minus one इस बात का संकेत है कि यार कुछ गड़बड़ हो गई और peek ऑपरेशन जो है सक्सेसफुल नहीं हो पाया। वो गड़बड़ हो सकती है कि आपकी जो इंडेक्स है वो आपने बहुत बड़ी दे दी, हो सकता है आपने कोई ऐसी इंडेक्स अप्लाई कर दी हो जो कि वैलिड नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आप और भी चेक कर सकते हो, but this is how peek operation on stack using linked list works. ठीक है, ये हमारा peek ऑपरेशन था। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब कुछ और ऑपरेशन हैं जिनकी बात करूंगा, और थोड़ा सा रिपीटेटिव हो रहा है ये, बट अगेन मैंने एरे के लिए ऑलरेडी कराया था तो क्विकली बात कर लेता हूँ। ठीक है, stackTop की, stackTop ऑपरेशन किस तरह से हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे। अगर मैं stackTop की बात करूँ तो टॉप मोस्ट एलिमेंट स्टैक है, मैं टॉप के डेटा को रिटर्न कर दूंगा, बहुत सिंपल है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं एक इंट stackTop बनाऊंगा, stackTop, और उसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, रिटर्न क्या कर दूंगा, मैं मैं रिटर्न कर दूंगा सिंपल से, मुझे कोई ज़्यादा यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं रिटर्न कर दूंगा टॉप के डेटा को। मैं कहूँगा यार इसका जो डेटा है टॉप का उसको रिटर्न कर दो, एज सिंपल एज दैट, कोई परेशानी वाली बात नहीं। स्टैक बॉटम में क्या करोगे यार, Linked List ट्रैवर्सल है। स्टैक बॉटम सब लोग मुझे लिख के दिखाओगे यार, मुझे नहीं पता, I don't know. Stack bottom, stack bottom is homework, और आपको कमेंट करना है नीचे। और यार अगर आप नहीं करते हो ना कमेंट, बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि यार क्या करना है कमेंट करके, नहीं करेंगे। मैं कमेंट करने के लिए इसलिए बोलता हूँ ताकि इंटरेक्शन बढ़े और आप लोगों को क्लासरूम वाला फील आए, काफ़ी अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। तो यार ये है ऑपरेशंस, चलते हैं ज़रा वी एस कोड में इन ऑपरेशंस को कर लेते हैं परफॉर्म। और मैं चलता हूँ वी एस कोड में, जल्दी से एक नई फाइल बनाऊंगा। यहाँ पर मैंने थर्टी वीडियोज़ ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं और थर्टी फर्स्ट वीडियो मैं यहाँ पर आ, बना रहा हूँ, thirty first underscore stack O P two L L dot C O P two मतलब ऑपरेशंस का एक वीडियो ऑलरेडी बना दिया था मैंने stack यूजिंग Linked List का, लेकिन यहाँ पर मैंने एक और बनाया है। तो मैं एक काम करूँगा, जो मैंने पिछले वीडियो में प्रोग्राम बनाया वहाँ से स्टार्ट करूँगा, ठीक है। मैं वापस से ट्रैवर्सल वगैरह का कोड ऑब्वियसली नहीं लिखना चाहता, ठीक है। जब मैंने एक एलिमेंट को पॉप किया था उसको मैं नहीं कर रहा हूँ अभी पॉप, मैं ये सारा हटा देता हूँ। मैंने सिर्फ सिंपली एक Linked List ट्रैवर्सल वाला मैं चलाऊँगा फंक्शन इस तरह से, तो मैंने इसको ऐसे कर लिया, ठीक है। Linked List ट्रैवर्सल टॉप ऐसे चला लिया है। अब इसी के साथ साथ यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि जो ऑपरेशंस मैंने आप लोगों को बताए इनको ज़रा इंप्लीमेंट कर लेते हैं। पहला ऑपरेशन क्या था हमारा? पहला ऑपरेशन peek था। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है peek ऑपरेशन, तो ध्यान से देखना। तो हम लोग क्या करेंगे अभी, देखो हमने सा, सारा समझ लिया ये, ठीक है, बहुत आराम से इंप्लीमेंट हो जाएगा। तो आ जाओ peek ऑपरेशन को करते हैं। तो peek ऑपरेशन क्या है? ये इंट रिटर्न करेगा, ठीक है। इंट peek मैं यहाँ पर लिख दूंगा। इंट peek लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इंट peek के अंदर इंट पॉस यानी कि पोजीशन ये लेगा और कोई वैल्यू रिटर्न करेगा। मैं यहाँ पर stack node star P T R बनाऊंगा और उसको बराबर कर दूंगा टॉप के, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया, ठीक है, वन नोट में। अब मैं एक फॉर लूप चलाऊंगा और उसके अंदर दो कंडीशन लगाऊंगा। तो आप देखो यहाँ पर मैं फॉर लूप चलाऊंगा और यहाँ पर int i is equal to zero, i is less than pos minus one. अब इसी के साथ साथ मैं यहाँ पर एक और कंडीशन लगाना चाहता हूँ कि i less than pos minus one भी है और उसी के साथ साथ एंड, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एंड क्या is not equal to null, P T R is not equal to null. P T R मैं नहीं चाहता नल हो। और यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है, uh, यहाँ पर ये कह रहा है एक्सपेक्टेड सेमी कॉलन, स्ट्रक्ट नहीं लिखा मैंने, struct stack node star P T R is equal to top. अब यहाँ पर क्या करूँगा मैं, लिखूंगा P T R is equal to P T R next, ठीक है। और मैं इसको आगे बढ़ाता जा रहा हूँ, बढ़ाता जा रहा हूँ, बढ़ाता जा रहा हूँ। और यहाँ पर stack नाम था ही नहीं मेरा, तो नोड था नाम इसका, नोड ही था ना मेरा स्ट्रक्चर का नाम, यस नोड था, stack नहीं था। तो यहाँ पर एक गड़बड़ कर दी थी मैंने, वो जो कि ठीक कर दिया अभी। अब मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि क्या इस प्रोसीजर में पी टी आर मेरा नल हो गया, क्योंकि यार देखो अगर मेरा पी टी आर यहाँ पर नल हो गया तब मैं रिटर्न कर दूंगा माइनस वन, या फिर एक काम करते हैं P T R not equal to null अगर हो गया तो मैं रिटर्न करूँगा पी टी आर का डेटा, और इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, अगर ऐसा नहीं हुआ है तब मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा माइनस वन, एज्यूमिंग कि हमारे stack में सारे पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, ये एज्यूम किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। सो ये करने के बाद हमारा peek ऑपरेशन जो है वो चल गया। तो मैं सबसे पहले इस प्रोग्राम को ऐसे ही रन करके दिखाता हूँ आपको कि हमारी stack जो है प्रिंट हो रही है आठ सात seventy eight, and it would be better यार अगर मैं ट्वेंटी एट, एटीन, फिफ्टीन और सेवन ऐसे पुश करूँ, ट्वेंटी एट, एटीन, फिफ्टीन और सेवन, तो यहाँ पर ट्वेंटी एट, फिर एटीन, फिर फिफ्टीन और सेवन, ठीक है। यहाँ पर फिफ्टीन लिख देता हूँ और यहाँ पर सेवन लिख देता हूँ, जिस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है। मैंने ऑलरेडी वन नोट नोटबुक में आपको ये लिख कर दिया हुआ है। अब देखो ये जो stack है बिल्कुल उसी हिसाब से प्रिंट हो गई, सात पंद्रह अट्ठारह अट्ठाईस, यहाँ पर देखो सात पंद्रह अट्ठारह अट्ठाईस, एक उसी ऑर्डर में मैंने stack को प्रिंट कर दिया है और यहाँ पर सेम एलिमेंट्स लेकर। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा print f value at position one is, परसेंटेज डी, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा peek और वन, peek वन लिख दूंगा, ठीक है। रन किया तो देखो value at position one is seven. अच्छा, अगर मैं एक फॉर लूप लगा दूं, एक फॉर लूप लगा दूं, ध्यान से देखना, और मैं यहाँ पर लिखूँ int I is equal to ये आई इज़ लेस देन मेरे stack में जो एलिमेंट्स हैं, जो कि चार एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अभी मुझे पता है चार एलिमेंट्स हैं तो मैंने चार लिख दिया। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये जो कोड है यहाँ पर लिख दूंगा value at position I is, कुछ इस तरह से लिखूंगा value at position percentage D is, और यहाँ आई करूँगा सबसे पहले, और यहाँ पर आई करूँगा, और यहाँ पर बैकस्लैश एन, ठीक है। ये करने के बाद इसको रन करते हैं तो मैंने जो ट्रैवर्सल का यहाँ पर प्रोग्राम लिखा है काइंड ऑफ वही बन जाएगा। बस ये है कि यहाँ पर मैं इसको peek करता जा रहा हूँ, करता जा रहा हूँ, करता जा रहा हूँ। और एक और काम मैं कर सकता हूँ, जब तक वाइल peek आई मेरा माइनस वन जब तक रिटर्न नहीं करता तब तक मैं peek करते रहता हूँ पोजीशन को। तो यहाँ पर देखो ये कह रहा है पोजीशन ज़ीरो पर सात, और ओके सो मुझे आई को वन से स्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि मेरी पोजीशन जो है वो वन से स्टार्ट हो रही है। तो I is less than equal to four करूँगा, वन टू थ्री फोर ऐसे करके मुझे ये सात, पंद्रह, अठारह और अट्ठाईस प्रिंट करेगी क्योंकि मेरी पोजीशन वन से स्टार्ट हो रही है। बट आपको ये भी बोला जा सकता है कि यार एक ऐसा peek लिखो जिसमें कि इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट हो रही है, आपको बोला जा सकता है वैसा, तो आपको उसके लिए तैयार रहना है, ठीक है। तो I hope ये चीज़ क्लियर है और आप लोगों को समझ में आ गया अच्छे से। सो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि आगे बढ़ूँगा stack में और चीज़ें आप लोगों को बताऊँगा। आप लोग यार इस playlist को प्लीज़ शेयर करना बंद मत करो, बिल्कुल पिछले पाँच आठ वीडियो से एकदम बंद कर दिया इस playlist को लोगों ने शेयर करना। अगर आप लोग शेयर करोगे इस playlist को, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको अच्छे से अच्छी वीडियोस, कंटेंट, नोट्स सब कुछ प्रोवाइड कर रहा हूँ। मेहनत चल रही है, बहुत काम चल रहा है, थोड़ा सा अप्रिशिएट करके प्लीज़ शेयर करो, थोड़ा टाइम निकालो। सो I hope कि आप लोगों ने शेयर किया। Instagram का लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, अगर आप Instagram पे शेयर करते हो तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर मुझे टैग कर सकते हो और शेयर कर सकते हो। मैं सारी स्टोरीज़ को वापस से शेयर कर रहा हूँ अपनी Instagram पर। सो I hope कि ये कोर्स हेल्पफुल रहा, आपको अच्छा लग रहा है कोर्स। उसी के साथ साथ इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.